Welcome to Smart School Kids Zone, your favorite school.
Yes, your favourite school. और आज हम आपके लिए लेके आ रहे हैं एक और पहेली वाली वीडियो, Simple Maths Quiz. तो चलो करते हैं इस मज़ेदार वीडियो को शुरुआत। उससे पहले आप हमारे websites Android educational game and craft channel, जिनकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है, प्लीज़ जाके चेक कीजिएगा। करते हैं हमारे वीडियो को शुरुआत। यह हमारा first question, Rakesh is the middle person standing at twelfth place in a queue. What is Ankita's position from left when she is standing at the sixth place from the right end? Okay, question समझ लिया? एक बार फिर से पढ़ो। और ये है आपके लिए ऑप्शंस। पहला ऑप्शन है नंबर थर्टीन, सेकंड है ट्वेंटी थ्री और थर्ड है एटीन और फोर्थ है ट्वेंटी फाइव। तो आपका वक्त शुरू होता है अभी। तो यहाँ पे आपका वक्त फिनिश होता है। अगर आपने सॉल्व नहीं किया है तो वीडियो को पॉज करो, आंसर ढूंढो, सॉल्व करके देखो और फिर कौन सा ऑप्शन है वो बताओ। ठीक है, तो यहाँ पे हम आपको एक्सप्लेनेशन देते हैं। देखो, Rakesh Rakesh is standing at the middle person, मतलब वो बीच में है, तो इसलिए यहाँ पे राकेश है। इसका मतलब उसकी पोजीशन कौन से नंबर पे है, ट्वेल्व। इसका मतलब उसके लेफ्ट साइड में इलेवन पर्सन है और उसके राइट साइड में भी इलेवन पर्सन है। तो इसलिए हमने यहाँ पे टोटल नंबर्स कितने लिए हैं, राइट साइड लेफ्ट साइड के eleven plus one, this is Rakesh, and right side eleven, तो टोटल कितने बन गए, ट्वेंटी थ्री। अभी ट्वेंटी थ्री में से हमने माइनस सिक्स किया, क्यों? क्योंकि हमें क्या पूछा है, अंकिता की पोजीशन जो है वो लेफ्ट साइड से सिक्स प्लेस पे है, तो लेफ्ट साइड से सिक्स है मतलब उसमें से हम सिक्स टोटल में से माइनस करेंगे और वन ऐड करेंगे, क्योंकि वो खुद अंकिता भी है तो वो वन भी उसमें ऐड करेंगे। तो twenty three minus six it is seventeen plus one it is eighteen. तो हमारा आंसर क्या मिला, it's eighteen. Okay, समझ में आया? अच्छे से समझ में आ रहेगा क्योंकि आपको एक्सप्लेनेशन सही तरीके से दिया है। तो चलो देखते हैं हमारा सेकंड क्वेश्चन। यह है इस रोप से related. Twelve pieces of rope are joined to make a single long rope. How many knots are required to make this long rope? आपके पास ट्वेल्व पीसेस है, छोटे छोटे पीसेस बनाए हैं एक लंबे रोप के, और उस ट्वेल्व पीसेस को हमें नॉट लगा के गांठ मारनी है और एक लंबी रस्सी या लंबा धागा बनाना है। तो हमें कितने नॉट्स मारने पड़ेंगे?
तो ये है आपके options number one thirteen, two ten, three nine and four eleven. तो आपका वक्त शुरू होता है अभी। ये आसान वाला है, शायद आपको इजीली आ सकता है। ओके एंड फाइव, यस, अपने आंसर पहचाना है। ये है हमारा एक्सप्लेनेशन। यहाँ पे देखो one knot for two pieces. अगर पहले दो पीस लेते हैं तो उनके लिए हम एक ही नॉट लगाएंगे और उसके बाद जितना भी एक एक पीस ऐड करते जाएंगे उसके लिए एक एक not increase करते जाएंगे, करेक्ट। तो इसका मतलब अगर ट्वेल्व पीसेस है तो हम कितने नॉट्स करेंगे, इलेवन, क्योंकि पहले दो पीसेस के लिए तो एक ही नॉट बन गई है, तो इसलिए सिर्फ फर्स्ट पीस वाली नॉट एक है वो कम हो जाएंगे, तो हमारा आंसर होगा इलेवन नॉट्स। ओके, था ना आसान और मज़ेदार भी। ठीक है, चलो देखते हैं question number three. It's related to trees. यहाँ पे twenty eight trees are standing at the distance of five metre each. तो ट्वेंटी एट ट्रीज है जो एक ही लाइन में है और हर एक ट्रीज के बीच में पाँच मीटर का डिस्टेंस है। What is the distance between the first and last tree? अभी हमें फर्स्ट ट्री और लास्ट ट्री इन दोनों के बीच में आपको डिस्टेंस बताना है। क्वेश्चन आसान है, मुझे लगता है ये क्वेश्चन का आंसर भी आ जाएगा। और ये है आपके options. First one is one forty, second one is one thirty five, then third one is one forty five and fourth one is fifty. Okay, तो आपका टाइम शुरू होता है अभी। One two three four five. Yes, तो मुझे लगता है आप लोगों ने क्वेश्चन का आंसर पता कर लिया होगा। ठीक है, तो ये देखते हैं explanation. Twenty eight trees means difference between twenty seven trees. क्यों? क्योंकि फर्स्ट वन जो रहता है वो क्या रहेगा, जीरो डिस्टेंस पे, क्योंकि वो वहीं से तो डिस्टेंस शुरू हो रहा है। इसका मतलब उसके बीच में, पहले वाले ट्री के बीच में तो कुछ भी डिस्टेंस नहीं है। इसका मतलब हमें क्या करना है, जो रिमेनिंग ट्वेंटी सेवन ट्रीज है उनका ही डिस्टेंस काउंट करना है। तो इसलिए हमें क्या करेंगे, twenty seven multiply by five, so its answer is one thirty five. So option is second right. Good, आ रहा है मजा? सच में मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना। और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। यह है वो students related questions. Fifty students were standing in a row at a distance of two meter each. Similar जैसे पेड़ वाला था वैसा ही है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा अलग पूछा है। पचास स्टूडेंट्स है और वो हर एक रो में स्टैंड है और उनके बीच में टू मीटर का डिस्टेंस है हर एक स्टूडेंट्स के बीच में। Okay, what the what the distance between the eleventh and twenty ninth students. तो अभी उन्होंने क्या पूछा है कि जो इलेवन नंबर का जो स्टूडेंट है वो उससे ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का जो स्टूडेंट्स है उनके बीच में कितना अंतर है। ओके, तो मुझे लगता है ये थोड़ा सा कठिन है, हाँ ज़्यादा भी नहीं है, फिर भी आप आंसर इजीली ढूंढ सकते हो। तो ये है आपके ऑप्शंस। ऑप्शंस वन है thirty six metre, second twenty two metre, third fifty eight metre and fourth one is hundred metre. Okay, तो आपका वक्त शुरू होता है अभी।
अगर सच में वक्त चाहिए तो फिर भी एक बार वीडियो पॉज करो, आंसर ढूंढो और फिर आपका आंसर हमारे साथ चेक करो। ओके, तो यह है हमारा explanation. First, find the difference between eleven and twenty nine student. तो जो इलेवन स्टूडेंट है और ट्वेंटी नाइन स्टूडेंट है उन दोनों में पहला डिफरेंस फाइंड करो। तो हम क्या करेंगे, ट्वेंटी नाइन माइनस इलेवन, क्योंकि डिफरेंस के लिए हम सब्ट्रैक्शन करते हैं, पता है। तो हमारा आंसर कितना आया है, एटीन। अभी हर एक के बीच में डिस्टेंस कितना है, टू मीटर, इसलिए एटीन को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो eighteen two ज़ा thirty six. It means our answer is first one, thirty six metre. Okay, था ना आसान? मुझे लगता है बहुत सारे स्टूडेंट्स को आया रहेगा। चलो देखते हैं आज का पहले का ये last question. It's related to kite. Fifth one, two parallel rows of kites are placed at the two edges of the hall. एक हॉल है और हॉल के दोनों साइड में एक काइट की पैरेलल दो लाइंस बनाए हैं। Okay, if the middle kites correspondence to the twenty fifth place, तो उन हर एक दोनों लाइन के बीच वाली जो काइट है उसका प्लेस जो है वो ट्वेंटी फिफ्थ प्लेस पे आता है। Then how many kites are there? Question समझ में आया? तो ये है आपके options, first one fifty, second one ninety eight, third one forty eight and fourth one hundred. आपका वक्त शुरू होता है अभी। यस, अगर आप लोगों ने आंसर नहीं ढूंढा है तो वीडियो पॉज करो, आंसर ढूंढो और फिर उसके साथ हमारा आंसर कंपेयर करो। ओके, तो यह है हमारा एक्सप्लेनेशन। मिडल काइट, जो काइट जो काइट है मिडल पे उसका प्लेस कितना है, ट्वेंटी फिफ्थ प्लेस। इसका मतलब फिर से उसके लेफ्ट साइड में ट्वेंटी फोर काइट्स है और राइट साइड में भी ट्वेंटी फोर है, तभी तो वो ट्वेंटी फिफ्थ में आएगी। तो पहला हम एक रो में कितने काइट रहेंगे, ट्वेंटी फोर प्लस वो मिडल काइट और ट्वेंटी फोर, तो ये बन जाएगा फोर्टी नाइन। और ऐसे कितने रो है, टू रो। यहाँ पे देखो कितने रो बताए है, टू रोज। ओके, तो इसलिए फोर्टी नाइन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो इस आंसर is ninety eight. तो कितने काइट्स थे वहाँ पे, ninety eight. So answer is two. Yes, था आसान? क्या आपने पहचाना था? हम्म अच्छे लगे ना क्वेश्चंस? अगर इस तरह के क्वेश्चंस के वाली वीडियो और चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर लिख देना, हम एक वीडियो इसके ऊपर भी लेके आएंगे। तो नेक्स्ट टाइम मिलते हैं किसी और पहेलियों के साथ, तो तब तक के लिए बाय। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। और आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन भी प्रेस करके रखो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। हंसो, खेलो और मज़े से सीखो Smart School के साथ।